Alright and welcome back everyone, आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में हम प्रीव्यू कर रहे हैं PKL 10 का मैच नंबर 27 जो कि जयपुर पिंक पैंथर्स और पटना पायरेट्स के बीच में खेला जाएगा। दोनों टीम्स का जो है लगभग लगभग सीजन बराबर ही जा रहा है, अ, कभी अच्छा जा रहा है तो कभी बुरा जा रहा है एक मैच। तो दोनों टीम्स को लेके जो कुछ चीज़ें, अ, इस मैच में आपको एक्सपेक्टेशन लेके चलनी है, सारी चीज़ें मैं आपको वीडियो में बताऊंगा। वीडियो को एंड तक पूरा देखिए और एट the end अगर आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगता है तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब, ये चीज़ें कर लेनी है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, स्टार्टिंग 7 की बात कर लेते हैं। जयपुर पिंक पैंथर्स की ओर से क्या स्टार्टिंग 7 आपको देख स-, दिख सकती है। वैसे तो कोई भी जो है यहाँ पे मेरे को चेंज नहीं लग रहा। लास्ट मैच में बस, अ, राहुल चौधरी के साथ स्टार्ट किया था और इस मैच में लग रहा है कि वहाँ पे थोड़ा बहुत चेंज होगा। उसके अलावा बाकी कोई पोजीशन पे मेरे को नहीं लग रहा कि चेंजेस की पॉसिबिलिटी है। अ, लास्ट मैच काफ़ी अच्छा खेला था। वैसे दोनों टीम का मैं बात कर रहा था कि क्या कुछ हो रहा है, दोनों टीम का लगभग सेम जो है लास्ट मैच में, अ, ट्रेजेडी रहा, अ, अ, इन शॉर्ट, अ, वैसा आप कह सकते हो, because, अ, जो मैच खेला था जयपुर पिंक पैंथर्स ने वो काफ़ी क्लोज आया था, अ, लेकिन जो है वो बेंगलुरु बुल्स के अगेंस्ट में अगेन दो मै-, दो पॉइंट से जो वो हार गए। उससे पहले वाला मैच गुजरात के अगेंस्ट में काफ़ी अच्छा गया था इनका, लेकिन लास्ट मैच खास करके स्पेसिफिकली सेकंड हाफ में जो है डिफेंस नहीं चल पाया था, तो वो दिक्कत देखने को हमें मिली थी। और, अ, ऑफेंसिवली अगर देखो तो, अ, वी अजीत कुमार ने काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया था, लेकिन अर्जुन देशवाल नहीं चल पाए थे, ठीक है। तो ये दिक्कत लास्ट मैच में हुई थी, थोड़ा यहाँ पे काम करना पड़ेगा अर्जुन को, खास करके वापस अपने ए गेम पे आना पड़ेगा। वी अजीत कुमार ने तो अभी तक काफ़ी ठीक ही किया है, जब भी अर्जुन नहीं चलते हैं तो उस दिन जो है ज़्यादा बेहतर परफॉर्म करते हैं वी अजीत कुमार, तो ये इनकी खासियत है। लास्ट सीजन भी जब सेमीफाइनल मैच में अगेंस्ट बेंगलुरु ही था, जब ये नहीं, अ, मतलब परफॉर्म कर पाए थे अर्जुन देशवाल, तो वैसे मैच में जो है अजीत कुमार ने टीम को लीड किया था रेडिंग डिपार्टमेंट में। तो ये जब भी टीम को रिक्वायरमेंट रहती है तो ये स्टेप अप करते हैं अपने आप। अ, अ, ये एक अच्छा प्लेयर है, because ये एक ब-, अ, अच्छे प्लेयर की खासियत है, अ, क्योंकि जब भी रिक्वायरमेंट रहती है टीम को उसी टाइम पे परफॉर्मेंस की, अ, जो यहाँ पे दरकार रहती है, because Arjun एक बड़े रेडर है और टीम के लिए मेन रेडर का काम करते हैं, ज़्यादा रेड करते हैं। लेकिन अगर वो मान लो जैसे लास्ट मैच में हुआ वैसा अगर फॉर्म में नहीं दिखते हैं तो वैसे टाइम पे किसी न किसी प्लेयर को जो है स्टेप अप करना पड़ेगा। तो वी अजीत कुमार ने कहीं ना कहीं वो जो गैप है उसको फिल किया था। डिफेंस फर्स्ट हाफ में अच्छा खेला, I think 7 tackle point या 5 टैकल पॉइंट फर्स्ट हाफ में थे, लेकिन सेकंड हाफ में, अ, बहुत चूक गया, बहुत ज़्यादा अनसक्सेसफुल टैकल थे। 31% जो है tackle strike rate last match में टीम का था सेकंड हाफ में, बहुत बुरा, अ, जो है यहाँ पे परफॉर्मेंस दे के आ रही है। सेम चीज़ पटना के साथ भी है। पटना ने भी जो मैच खेला यू मुंबा के अगेंस्ट में, मैच काफ़ी क्लोज जा रहा था, इवन फर्स्ट हाफ में पटना लीड भी कर रहा था, लेकिन सेकंड हाफ में जाके अगेन वही डिफेंस वाला मामला था, डिफेंस नहीं चला और डिफेंस में काफ़ी ज़्यादा अनसक्सेसफुल टैकल हुए और उसकी वजह से मैच हार गया। और सुपर टैकल्स, 3 सुपर टैकल्स जो किए यू मुंबा ने, वो कहीं ना कहीं एक बड़ा डिफरेंस क्रिएट कर पाए थे। तो अभी जयपुर की बात कर लेते हैं।
अंकुश जूनियर आपके लिए इस मैच में भी इंपॉर्टेंट बनेंगे क्योंकि आगे आपको राइट रेडर, दो मेजोरिटी जो राइट रेडर है वो देखने को मिलेंगे। तो बेसिकली अंकुश तो इस मैच में भी बहुत ज़्यादा हॉटस्पॉट में होने वाला है और इनका जो है आज के मैच में चलना, जो लास्ट मैच में अच्छा करके आ रहे हैं ऑफ कोर्स, तो इस मैच में भी चलना इनका इंपॉर्टेंट रहेगा, इनके ऊपर काफ़ी कुछ चीज़ें डिपेंड करेगी। साहुल जो है इस बार लग रहा है कि बच रहे हैं, डिफेंस में ऐसा लग रहा है कि वो ज़्यादा अटेम्प्ट के लिए नहीं जा रहे हैं और आज इनके अगेंस्ट जो है सुधाकर खेलेंगे जो कि बहुत अच्छे फॉर्म में दिख रहे हैं। यंग प्लेयर है लेकिन अपने आप को प्रूव कर चुका है दो तीन मैचेस में जो उन्होंने कंटिन्यूअस परफॉर्मेंस दिया है, एक सुपर टेन भी लगा चुके हैं, तो ऑफकोर्स काफ़ी अच्छे फॉर्म के साथ आ रहे हैं। तो साहुल के आगे एक चैलेंज है कि एक नया प्लेयर है जो एस्टैब्लिश प्लेयर के आगे खेल रहा है, तो बेसिकली उनको रोकना एक बहुत बड़ा चैलेंज साहुल के आ, आ, जो है आगे आज रहने वाला है। तो एक ऐसा परफॉर्म करते हैं, देखने वाली बात है। जो गुजरात के अगेंस्ट मैच खेला वैसा अगर परफॉर्म करते हैं तो मे बी जो है टीम अच्छा कर सकती है, लेकिन जो लास्ट मैच का परफॉर्मेंस अगर रखते हैं तो यहाँ पे तीन फील्ड अटेम्प्ट थे और पुराना जो मैच है उसमें भी अगर आप देखते हो तो वहाँ पे भी पांच फील्ड अटेम्प्ट हैं। तो ऐसा कुछ अगर फॉर्म देखने को मिला तो मे बी जो है टीम दिक्कत में आ सकती है। रेजा मीरबगीरी मेरे को लग रहा है थोड़ा ये भी अगेन राइट वाला जो डिफेंस है यानी रेजा और साथ में साहुल दोनों ही अटेम्प्ट्स में बहुत कम जा रहे हैं। और खास करके एक और चीज़ है कि इनके साइड रेडर भी ज़्यादा नहीं होते, तो ऑफ कोर्स रेजा तो वैसे कम अटेम्प्ट ही लेंगे क्योंकि उनके साइड रेडर ज़्यादा नहीं है और ये आ, मतलब बेमतलब के टैकल में नहीं जाते, जहाँ पे भी इनको लगता है कि चांसेस कम है, फिफ्टी फिफ्टी भी अगर इनको लगता है तो ये जाते ही नहीं है। इवन जब अंकुश आउट हो जाते हैं तो लेफ्ट कॉर्नर पे जब रेजा जो है चार की डिफेंस या पांच की डिफेंस में ऑपरेट कर रहे होते हैं तो वैसे सिनेरियो में भी रेजा जो है वो बचते ज़्यादा हैं और अटेम्प्ट के लिए नहीं जाते। जहाँ पे आ, कुछ डिफेंडर्स होते हैं जो बिल्कुल हड़बड़ाहट में जो है डिफेंस के लिए टैकल के लिए चले जाते हैं, तो वैसा नहीं करते रेजा, ठीक है। तो रेजा के साइड अगर रेडर रेडर होंगे उस दिन आप इनको पिक कर सकते हैं, लेकिन अभी तक जो है ऐसा फेस ऑफ इनका देखने को नहीं मिला है। सुनील आज आज वाले मैच में भी इंपॉर्टेंट होंगे क्योंकि अगेन अंकुश और सुनील की जोड़ी बहुत अच्छी चल रही है। सुनील जो है काफ़ी अच्छा कॉम्प्लीमेंट कर रहे हैं अंकुश को। जब भी वो टैकल अटेम्प्ट इनिशिएट करते हैं तो जल्दी से चेन के साथ जो है रेजा को चेन में लेके अंकुश जो सुनील है वो जाके जो है उनको डैश वगैरह कर रहे हैं। तो बेसिकली इनका जो है मेरे को लग रहा है इन दोनों का रिदम जो है काफ़ी अच्छा बैठा हुआ है। तो डिफेंस में ये राइट साइड वाला जो सॉरी जो लेफ्ट साइड वाला डिफेंस है काफ़ी मेरे को सॉलिड लग रहा है कंपैरेटिवली। जो राइट का डिफेंस है यानी साहुल और रेजा का जो है उतना ज़्यादा अभी तक जोड़ी आ, मतलब कॉम्बिनेशन टैकल में ज़्यादा अच्छा नहीं कर पा रहे हैं। रेडर्स की बात करते हैं तो अर्जुन तो इंपॉर्टेंट होंगे ही क्योंकि आप इनके हेडवर्ड वगैरह स्टैट्स देखेंगे तो पता चल जाएगा। और अगेन भले लास्ट मैच कुछ खास नहीं कर पाए, इस मैच में तो ये इंपॉर्टेंट प्लेयर है ही, तो वो इंपॉर्टेंट रेड ज़्यादा डालेंगे ही। अजीत कुमार में भी आप एक चीज़ इनके ऊपर मैं आगे चल के जब पटना का डिफेंस समझाऊंगा तो उस टाइम पे देख लेना और मैचअप्स खास करके इनके ऊपर ध्यान रखना, ओके। और भवानी राजपूत एक मे बी एक डिफरेंशियल प्लेयर आपके लिए बन सकता है, लेकिन इनसे बेहतर मेरे को लगता है आप अगर रिस्क लेना ही चाहते हो तो सुधाकर के ऊपर ले लेना। सुधाकर आपको बेहतर करके दे सकते हैं कंपैरेटिवली भवानी राजपूत। इवन भवानी राजपूत पूरा खेलेंगे या नहीं कहना देखने वाली बात है, क्योंकि सब्सटीट्यूट्स में देखो देवांग एक प्लेयर है जो मेरे को लगा कि मे बी आगे चल के एक, एक ऑप्शन थर्ड रेडर के तौर पे बन सकता है। लास्ट मैच में ज्यादा रेड नहीं कराई, I think दो रेड या तीन रेड ही कराई थी, बहुत कम रेड मिले थे, लेकिन उन दो तीन रेड में ही जो प्लेयर का फुट मूवमेंट होता है और जो जो चीजें हमें देखनी होती है वो चीजें देख के मेरे को लगा कि काफी ठीक प्रॉमिसिंग प्लेयर लग रहा है। हो सकता है आगे चल के एक प्लेयर थर्ड ऑप्शन बने, थर्ड रेडिंग का ऑप्शन बन सकता है। तो एक ए, एक ऑप्शन है जो मे बी एक ऑप्शन बन सकता है। उसके अलावा यहाँ पे एक शशांक करके एक प्लेयर है, दो दो प्लेयर इनके पास ऐसे हैं जो इंडियन टैलेंट है न्यू यंग प्लेयर कैटेगरी से, ठीक है। तो ये दो प्लेयर। और अगर फॉरेन प्लेयर की देखते हैं तो ईरान के जो आमिर हुसैन मलिकी हैं वो मे बी जो है यहाँ पे एक ऑप्शन बन सकते हैं। और उसके अलावा तो इनके पास ऑलरेडी एक लेगेसी प्लेयर है राहुल चौधरी, तो इनका भी ऑप्शन इन टीम के पास है। तो रेडिंग में चार ऑप्शंस जो है पोटेंशियल टीम के पास हैं। डिफेंस में अभिषेक केस लेफ्ट कवर जो कि रेजा की जगह एक रिप्लेसमेंट ऑप्शन है, सुमित लेफ्ट कॉर्नर अंकुश की जगह एक लेफ्ट जो है बेसिकली एक रिप्लेसमेंट रहेंगे, और Lucky Sharma also right corner Sahul की जगह। तो कॉर्नर कवर सब पोजीशन है, बस सुनील की जगह जो है कोई भी रिप्लेसमेंट नहीं है। तो टीम के कैप्टन सुनील को चलना इंपॉर्टेंट है और अर्जुन, ये दो प्लेयर रिप्लेसमेंट के बगैर रहेंगे, बाकी जो भी प्लेयर्स हैं उनका सभी का जो है रिप्लेसमेंट बेंच पे अवेलेबल है। Rest of the squad Lavish हैं, उसके अलावा नवनीत, नवनीत बहुत अच्छा प्लेयर है, दो तीन सीजन से रिटेन करे जा रहे हैं, तो कहीं ना कहीं कुछ तो इनके अंदर पोटेंशियल है, आगे चल के मे भी बड़ा प्लेयर बनेगा, लेकिन अभी फिलहाल के लिए तो मान के चलो ये रेस्ट ऑफ the squad में ही दिख रहा है। पटना पायरेट्स की ओर से क्या स्टार्टिंग सेवन है, ये भी यू मुंबा के अगेंस्ट में दो पॉइंट से मैच को हार के आ रहे हैं। दोनों टीम दो दो पॉइंट से मैच हार के आ रही है, यानी काफी क्लोज मैचेस हार के आ रहे हैं, तो इनको अच्छा करना पड़ेगा। और लास्ट दो मैचेस हार के आ रही है, और जब बंगाल के अगेंस्ट में मैच खेला वो तो भाई भुलाने लायक मैच था, वो तो किसी भी दिन किसी भी मतलब सबसे बुरा दिन इनका पूरा कह सकते हो अभी इस सीजन का, इतना बुरी तरीके से उस मैच को हारे थे। और लास्ट मैच में थोड़ा लगा कि पहला हाफ खास करके 21-18 या 21-19 से जो है लीड कर रहे थे, मेरे को अच्छे से याद है, तो ये अच्छा परफॉर्म किया था पहला हाफ, रेडिंग डिफेंस सब कुछ अच्छा चल रहा था। सेकंड हाफ में कुछ ऐसा हुआ जहां पे सुपर टैकल हुआ, ऑल आउट की सिचुएशन थी, दो प्लेयर बचे थे यू मुंबा के, और वहां पे जाके जो है I think Sudhakar जो है आउट हो गए थे। वो एक काफी बड़ा जो है पे मार्जिन क्रिएट किया, क्योंकि वहां से प्लेयर रिवाइव हो गए और साथ ही साथ जो है यू मुंबा धीरे धीरे करके एक एक प्लेयर एक एक प्लेयर रिवाइव करते चली गई, और टीम जो है वो यू मुंबा आउट आउट होनी थी ऑल आउट, और उल्टा जो है यहाँ पे पटना पायरेट्स ऑल आउट हो गए। और उसके बाद जो फेल्ड अटेम्प्ट्स हुए टैकल में खास करके पटना पायरेट्स द्वारा, और सजिन ने मेरे को लगता है कहीं ना कहीं गलती और चूक की है, जहाँ पे फाइव फेल्ड अटेम्प्ट्स थे वो बहुत महंगे पड़े टीम को। और जो अंकित हैं, मतलब जो लेफ्ट का डिफेंस पूरा काम मतलब कह सकते हो लास्ट मैच में। सेकंड हाफ में खास करके इन दो प्लेयर्स ने बहुत ज्यादा फील्ड अटेम्प्ट्स किए, उसकी वजह से टीम को खामियाजा भुगतना पड़ा, क्योंकि सचिन तंवर ने अपना काम कर दिया, 12 रेड पॉइंट निकाले और सिर्फ 3 उनके जो है मतलब फेल्ड अटेम्प्ट थे, यानी काफी अच्छा स्ट्राइक रेट के साथ वो काम करके आए। मंजीत हाँ ठीक है, डिफेंस में भी उन्होंने आई थिंक एक टैकल पॉइंट निकाला था और एक जो है रेड पॉइंट में भी 5 पॉइंट थे, तो ये भी काम ठीक करके आ रहे हैं। इवन सुधाकर भी 7 पॉइंट लेके आ रहे हैं, तो सभी रेडर्स ने अच्छा काम किया। डिफेंस मेरे को लग रहा है कि कहीं ना कहीं चूक कर रहा है। राइट में देखो नीरज राइट कवर ये भी अच्छा कर रहा है, टीम के कैप्टन है, रेस्पॉन्सिबिलिटी के साथ खेल रहे हैं। और कृष्ण धुल अभी तक जितना भी टीम जो जो बंगाल के अगेंस्ट में सबसे वर्स्ट मैच इनका गया है डिफेंसिवली कलेक्टिवली अगर आप देखो तो डिफेंस ऑफेंस सब यहाँ पे फेल हुआ था, उस मैच में भी कृष्ण धुल ने बेहतर परफॉर्मेंस दिया। तो सबसे वर्स्ट मैच में भी बेस्ट परफॉर्मेंस दे के आ रहे हैं। इवन लास्ट मैच में भी 4 टैकल पॉइंट स्कोर किए, अच्छा करके आ रहा है, कंटिन्यूअसली अच्छा कर रहा है। तो दोनों जो राइट के डिफेंस हैं, यानी आप मान लो राइट कॉर्नर और राइट कवर दोनों अच्छा कर रहे हैं। जो सजिन है और साथ ही साथ अंकित जगलान है, ये दो प्लेयर के ऊपर टीम थोड़ा बहुत फोकस इनको करना पड़ेगा। अगर ये सुधार लेते हैं अपने आप को तो फिर कोई दिक्कत नहीं है। अंकित खास करके मेरे को लग रहा है पहला मैच थोड़ा मे बी अच्छा किया, लेकिन अभी ये जो है थोड़ा लग रहा है कि मे बी टीम कहीं ना कहीं ऑक्शन में जो है बहुत अच्छे स्ट्रैटेजी के साथ नहीं गई और उसी वजह से लेफ्ट कॉर्नर थोड़ा वीक लग रहा है। मे बी इस सीजन के लिए अंकित में उतना परफेक्ट नहीं है ऑप्शन, लेकिन आगे चल के हो सकता है बन जाए कोई प्लेयर। लेकिन अंकित फिलहाल मेरे को लग रहा है कि मे बी 19-20 वाला है। एक दो और मैच देखेंगे उसके बाद ही इनके ऊपर कुछ कह सकते हैं। मेरे को अभी तो कन्विंसिंग ज्यादा नहीं लगा, पहला मैच इनका बहुत अच्छा गया, उसके बाद जो भी मैचेस खेले हैं उसमें लग रहा है कि थोड़ा मे बी दिक्कत है इन लेफ्ट कॉर्नर पे। ओके, तो टीम शादुलू को छोड़ के अंकित को रिप्लेस किया तो कुछ तो इनमें देखा होगा, तो may be I don't know, देखते हैं। बाकी रेडिंग डिपार्टमेंट अच्छा कर रहा है तो वहां तो मेरे को लगता है आप बिल्कुल फोकस कीजिए। तीनों रेडर आप ले सकते हो, तीनों रेडर आपके लिए अच्छी चॉइस है। और मंजीत के साथ एक चीज आपके लिए बोनस मिलती है, वो है इनके टैकल अटेम्प्ट्स। ठीक है, लास्ट मैच आपने देखा होगा, लास्ट मैच मतलब मैं पुनेरी पल्टन का मैच की बात कर रहा हूँ, पुनेरी पल्टन और बंगाल वॉरियर्स वाली मैच में, उसमें आपने देखा रेडिंग नहीं चली, डिफेंस ज्यादा अच्छा चला। और डिफेंस में कौन से प्लेयर्स ने हाईफाई लगाया? असलम इनामदार अपने करियर का हाईफाई। तो वैसा ही प्लेयर मंजीत है जो डिफेंस कर सकता है। ठीक है, कभी-कभी ये लेफ्ट इन राइट इन में खड़ा रहता है तो वहां से डिफेंस के इनिशिएट करता है और उसमें टैकल पॉइंट्स मिल जाते हैं। और खास करके सुपर टैकल सिचुएशन में ये सुपर टैकल कर सकता है। और इनके नाम पे I think 6 super tackle या 5 सुपर टैकल इनके नाम पे ऑलरेडी हैं, तो ये सुपर टैकल कर सकते हैं, अच्छा प्लेयर है। तो डिफेंस में थोड़ा बहुत मंजीत के साथ एडवांटेज आपका रहता है। बाकी सुधाकर देखो आपको बोनस वगैरह सब कुछ ला के देगा। और आगे मैचअप में थोड़ा रेजा मिरबगेरी हैंड टच के लिए जा सकते हैं वहां पे कवर पे, और लेफ्ट कॉर्नर सॉरी राइट कॉर्नर पे देखो तो साहुल भी इतना ज्यादा अटेम्प्ट नहीं ले रहे, तो मे बी सुधाकर बोनस वगैरह आपके लिए अच्छे ला सकते हैं आज के मैच में। ओके, सब्स्टिट्यूट्स में देखो संदीप कुमार, ये प्लेयर है जो किसी भी प्लेयर को रिप्लेस कर सकता है ऑन मैट, लेकिन ये आएंगे, ये डेफिनेट है कि ये आएंगे और किसी ना किसी को रिप्लेस करेंगे। हो सकता है वो सुधाकर हो, हो सकता है वो मंजीत हो, इन दो रेडर्स में से किसी को भी रिप्लेस कर सकते हैं। इवन अगर सचिन तंवर नहीं चल रहे हैं तो सचिन को भी रिप्लेस कर सकते हैं, पॉसिबिलिटी है। लेकिन चार रेडर के साथ खेल रही है टीम तो कोई भी नहीं चलता है तो उसको रिप्लेस करके यहाँ पे संदीप को लाया जाता है। संदीप बहुत अच्छा प्लेयर है, युवा कबड्डी में अच्छा करके आ रहा है। उसके अलावा डेनियल ओडियाम्बो है, राकेश नरवाल एक लेफ्ट रेडर अच्छा बैकअप ऑप्शन है इनके पास, मनीष है लेफ्ट कवर, लास्ट मैच में लाए भी गए थे सचिन की जगह बाद में सेकंड हाफ में जब सचिन बहुत ज़्यादा फील्ड अटेम्प्ट कर दिए और मतलब कोई लॉजिक ही नहीं बनता ऐसे टैकल में सचिन जा रहे थे, तो वैसे में फिर चेंज करना तो पॉसिबिलिटी थी। और इवन इस मैच में मेरे को लगता है मनीष को स्टार्ट करवा देना चाहिए, क्योंकि सचिन अभी मेरे को लगता है उनको एक दो मैच बाहर से बैठ के देखना पड़ेगा, तभी जाके वो खुद को समझ पाएंगे कि कहाँ गलती हो रही थी, ठीक है। तो सेल्फ रिफ्लेक्शन का उनको टाइम देना चाहिए टीम को, ऐसा लग रहा है। लास्ट दो मैचेस में उनको उनके ऊपर देख रहा हूँ, फोकस किया, तो वो चीज़ है कि कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा हड़बड़ी में टैकल के लिए इनिशिएट कर रहे हैं और उसके चक्कर में टीम जो है कभी-कभी सपोर्ट जो डिफेंडर्स जाते हैं वो भी आउट हो जाते हैं, तो वैसा जो है यहाँ पे दिक्कत हो रही है टीम में। रेस्ट ऑफ the squad बहुत सारे प्लेयर्स इनके पास है। रोहित राघव एक बहुत अच्छा ऑलराउंडर है टीम के पास, अभी ये लगता है मेरे को इंजर्ड है इसीलिए जो है नहीं खिलाया जा रहा है। रंजीत नायक ये भी अच्छा रेडर है, तो ये दो एटलीस्ट मैं यहाँ से बोलूंगा दो प्लेयर्स ऐसे हैं जो टीम के पास हैं जो बेंच पे में भी कभी आपको देखने को मिल सकते हैं। टोटल 18 मैचेस हेड टू हेड में खेले गए हैं, 10 जीते हैं पटना पायरेट्स ने, 8 जीते हैं जयपुर पिंक पैंथर्स ने। तो यहाँ पे मामला थोड़ा मतलब कह सकते हो कि जो है थोड़ा बहुत अच्छा चल रहा है, क्लोज बैटल है, लेकिन स्टिल थोड़ा यहाँ पे एक हल्का सा मार्जिन जो है पटना के फेवर में काम कर रहा है। ये overall head to head stats हैं, आप आराम से देखिए, वीडियो को पॉज कीजिए, पढ़िए और अगर चाहते हो तो स्क्रीनशॉट वगैरह लेके रखिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है, आराम से पढ़ सकते हो। आरपी यानी रेड पॉइंट, टीकेएल मतलब टैकल पॉइंट्स, और ब्रैकेट के बाहर जो है वो एक्चुअल पॉइंट्स हैं, और ब्रैकेट के अंदर जो भी लिखा हुआ है फेल्ड अटेम्प्ट्स हैं, यानी फेल्ड रेड पॉइंट या फेल्ड रेड और साथ ही साथ फेल्ड जो है टैकल। फेल्ड टैकल का आपको माइनस एक मिलता है, फेल्ड रेड का आपको माइनस टू मिलता है, तो वो चीज़ आपको पता होनी चाहिए। और ब्रैकेट के बाहर अगर एक छोटा सा कोई एक या दो वाला सिंबल आप देखो तो उसका मतलब है वो सुपर टैकल है। एक मतलब एक सुपर टैकल, दो मतलब दो सुपर टैकल, और प्लेयर के नाम के आगे अगर स्टार लिखा हुआ है इसका मतलब है वो सब्सटीट्यूट आया है। तो ये ग्लॉसरी है, इसको आप <laughs> जो है इसको यूज कीजिए और आराम से जो है इसको इंटरप्रेट कर सकते हैं। और वीडियो आप पॉज करके या तो पढ़ सकते हैं या तो जो है स्क्रीनशॉट लेके आराम से बाद में देख लीजिएगा, ठीक है। मैचअप्स की बात करते हैं, अर्जुन देशवाल, भवानी राजपूत, राहुल चौधरी, ये तीनों रेडर, इनमें से कोई भी खेले, वो चाहे बेंच से आए, चाहे वो आप इनको मेन लाइनअप में देख जो स्टार्टिंग सेवन में जो भी हो, ये जहां भी दिखे आपको। अंकित जगलान, नीरज कुमार, इनके आगे जो है रेड करेंगे। अंकित में भी थोड़ा ठंडा गर्म सीजन जा रहा है, नीरज का काफी अच्छा सीजन जा रहा है, तो नीरज में भी एक दो रोक ले पॉइंट्स, लेकिन अंकित मेरे को लगता है आज अर्जुन के लिए में भी बोनस काफी अच्छे निकाल सकते हैं। लेकिन अंकित जो पहले मैच वाले अंकित दिखे जाए ना, तो फिर मे भी जो है दिक्कत हो सकती है, क्योंकि अंकित पहले मैच में इतने अच्छे बैक होल्ड किए, इतने अच्छे इन्होंने जो है टैकल किए थे, तो ओवरऑल मेरे को लगता है पहला मैच वाला अंकित अगर आता है तो फिर अर्जुन जो है इस मैच में दिक्कत आ सकते हैं, क्योंकि अर्जुन ज्यादा रिलाई करते हैं बोनस पे, इतने क्विक बोनस करते हैं। और मेरे को लगता है अगर मैं गलत नहीं हूँ तो एटलीस्ट जो जितने भी रेडर मेन रेडर खेल रहे हैं सभी टीम से, उनमें से तीन टॉप रेडर्स में से सबसे बेहतर अगर कोई रेडर है बोनस निकालने में तो अर्जुन मेरे को लगता है, क्योंकि इतना क्विक बोनस निकालते हैं कि आगे वाले डिफेंडर्स अभी फिगर आउट करने में रहते हैं कि क्या करने वाला है, तो ये उस टाइम तक बोनस निकाल के चले जाते हैं। दस सेकंड के अंदर अंदर इनका एक बोनस हो जाता है, तो काफी ज्यादा बोनस पे रिलाई करते हैं, खास करके पहले हाफ में ज्यादा बोनस के लिए अटेम्प्ट करते हैं। और लास्ट में जब लास्ट के दस मिनट या पाँच मिनट होते हैं, जब टीम को अगर मान लो बड़ा गैप है फिल कर रहे हैं, तो वैसे में भी जो है बोनस के लिए ज्यादा जाते हैं। तो बोनस अगर ट्राई करते हैं तो अंकित जगलान बैक होल्ड और एंकल होल्ड वगैरह कर सकते हैं इनके ऊपर। वी अजीत कुमार एक ही लेफ्ट रेडर है टीम के पास, वैसे अगर देखो तो दूसरा एक आई थिंक शशांक करके एक प्लेयर है जो लेफ्ट रेडिंग कर सकता है, लेकिन उनको अभी तक चांस नहीं मिला। तो वी अजीत कुमार एक पोटेंशियल ऑप्शन है जो लेफ्ट से रेडिंग करेंगे, जो कृष्ण धुल के आगे जाएंगे। और सजिन, सजिन अगर खेले तो सजिन या मनीष जो भी खेले तो देख लेना। कृष्ण धुल इंपॉर्टेंट होंगे क्योंकि अगर अर्जुन खेल रहे हैं या कोई भी रेडर दूसरा खेल रहा है, भवानी राजपूत इवन, तो आगे आके ब्लॉक चेन वगैरह कर, ब्लॉक टैकल वगैरह कर सकते हैं, ठीक है। और सचिन, मंजीत, संदीप कुमार तीन राइट रेडर्स है और इनमें से दो कोई एटलीस्ट एक टाइम पे मैट पे रहेगा, तो ज्यादा रेड राइट पे है, राइट रेडिंग कर रहे हैं। तो अंकुश आज बहुत ही ज्यादा अगेन हॉटस्पॉट में होंगे और सुनील कुमार, ये दोनों ही फॉर्म में चल रहे हैं। तो थोड़ा आज जो है बड़ा चैलेंज है सचिन के आगे खास करके कि कितना अच्छा कर पाते हैं। और मेरे को लग रहा है अंकुश या सुनील में से किसी का एटलीस्ट चार या पांच टैकल पॉइंट इस मैच में होना चाहिए, कि जितने अमाउंट में इधर मेरे को रेडिंग दिख रही है तो फिर एक तो एटलीस्ट हाई फाई लगना चाहिए अगर जयपुर पिंक पैंथर्स अच्छा करना चाहते हैं इस मैच में। सुधाकर या राकेश नरवाल जो भी खेले, सुधाकर ऑफकोर्स ज्यादा रेड करेंगे। तो साहुल कुमार और रेजा मीर बगेरी, आज सुधाकर एक डिफरेंशियल आपके लिए चॉइस बन सकता है, जरूर ग्रैंड लीग में उनको ट्राई कीजिएगा। मेरा अभी फिलहाल ड्राफ्ट कॉम्बिनेशन कृष्ण धुल को रखा है, अंकुश जूनियर को रखा है, सुनील कुमार, अंकित, अगेन ये जो है यहाँ पे आ, मैं चार डिफेंडर्स के साथ जा रहा हूँ। अंकित इस मैच में इसीलिए रख रहा हूँ क्योंकि जो पहला मैच का जो अंकित है वो अगर खेल ले तो फिर ये छः सात टैकल पॉइंट जो है फर्स्ट हाफ में ही आराम से कर सकते हैं, इतना अच्छा खेला था उस मैच में। लेकिन लास्ट मैच, लास्ट दो मैचेस की अगर बात करें तो वहां पे लगा कि बिल्कुल ऑब्लिवियस है, अंकित है ही नहीं मैट पे। और एक तो एक मैच में तो जो बंगाल वाला मैच था वहां पे सब्स्टिट्यूट हो गए, इवन लास्ट मैच में भी सब्स्टिट्यूट हुए थे आई थिंक, तो देखना पड़ेगा। तो आप अगर चेंज करना चाहते हो तो अंकित हटा देना, अंकित हटा के आप जो है फिर आ, कोई एक कवर डिफेंडर या जो है लेना चाहते हो तो ले सकते हो, ठीक है। अब यहाँ पे मंजीत को लिया है, सचिन तंवर को लिया है, अर्जुन देशवाल को लिया है। अगर मंजीत हटा के सुधाकर लेना चाहते हो तो ले सकते हो, लेकिन मैं जो मंजीत के साथ बोला कि टैकल पॉइंट दे जाते हैं तो इसीलिए मैं सोच रहा हूँ कि टैकल थोड़े बहुत मिल जाए तो अच्छा होगा, इसलिए मंजीत को मैंने रखा हुआ है। और मंजीत ऐसे भी नहीं है कि आपको देखने को मिलेगा कि बिल्कुल जल्दी सब्सटीट्यूट कर दिया टीम, ऐसा नहीं करेगी, क्योंकि बहुत बड़े अमाउंट पे इनको खरीदा है तो टीम को पता है कि इनका काम है, अभी फॉर्म में नहीं है वो अलग बात है, तो इनको एटलीस्ट एक हाफ का तो टाइम मिलेगा, तो उसमें अगर ये पॉइंट स्कोर करते हैं तो खिलाएगी सेकंड हाफ में, अगर नहीं स्कोर करते हैं तो फिर सेकंड हाफ में चेंज हो जाएंगे, ठीक है। तो एटलीस्ट ये है ड्राफ्ट कॉम्बिनेशन है, फाइनल कॉम्बिनेशन आपको मिल जाएगा टेलीग्राम पे, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप वहां से पहुंच सकते हैं। वीडियो अगर इन्फॉर्मेटिव लगा तो लाइक कर देना और चैनल पे जो भी लोग न्यू विजिट कर रहे हैं सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑल पर प्रेस कर देना। सो दैट्स ऑल, इस वीडियो में इतना ही।
मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और कुछ न्यू अपडेट्स के साथ। Until then this is TheVolleyGeek signing off.